हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पॉलिटी की एक Non Constitutional Body के बारे में, जिसका नाम है Central Information Commission. इसे शॉर्ट में हम CIC भी बोलते हैं। अब अगर आप सोच रहे हैं कि ये Non Constitutional Body क्या होता है, तो देखिए, Non Constitutional Body का मतलब होता है एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जिसका कॉन्स्टिट्यूशन में कोई मेंशन नहीं है। यस, ये ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं जो कि कॉन्स्टिट्यूशन बनाने वाले लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशन में इंसर्ट नहीं की थी और ना ही बाद में हमने कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से इन्हें इंसर्ट किया है। अब अगर आप सोच रहे हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है तो फिर एग्जिस्टेंस में कहाँ से आई, तो उसका आंसर है स्टैट्यूट से। फिर से कंफ्यूज हो गए कि स्टैट्यूट क्या है। देखिए, स्टैट्यूट का मतलब होता है एक ऐसी एक्ट या ऐसा लॉ जो कि पार्लियामेंट द्वारा पास किया गया है या फिर किसी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली द्वारा पास किया गया है। तो हर वो लॉ जो कि पार्लियामेंट बनाती है एक्ट के फॉर्म में, उसे हम बोलते हैं स्टैट्यूट। सो, हमारी जो CIC है वो पार्लियामेंट द्वारा पास एक स्टैट्यूट की वजह से एग्जिस्टेंस में आई है। अगर मैं उस स्टैट्यूट का नाम बताऊं तो वो है RTI, that is Right to Information Act 2005। RTI Act के चलते हुए हमने CIC का जन्म करवाया था। लेकिन CIC को डिस्कस करने से पहले हम ये समझ लेते हैं कि RTI existence में क्यों आया था। देखिए, अब बहुत सारे ऐसे सिटीजन्स थे हमारे यहाँ पे जो बहुत ज़्यादा क्यूरियस रहते थे। वो सोचते थे कि पब्लिक अथॉरिटीज़ कैसे वर्क करती हैं, इनके यहाँ पे कैसी फंक्शनिंग होती है, कौन कैसे काम करता है, क्या कैसे चल रहा है। तो इन सब क्वेश्चंस के आंसर्स लेने के लिए वो हमेशा तत्पर रहती थी। लेकिन ऐसी कोई ऑर्गेनाइजेशन ही नहीं थी जो उसको इन सब क्वेश्चंस के आंसर दे। तो गवर्नमेंट ने सोचा क्यों ना हम अपने सिटीजन्स के साथ थोड़ी सी ट्रांसपेरेंसी रखें, उनको मौका तो दें ये जानने का कि पब्लिक अथॉरिटीज वर्क कैसे करती हैं। बस ख्याल आया और RTI Act एग्जिस्टेंस में आ गया। RTI Act के चलते हुए हमारे यहाँ के सिटीजन्स पब्लिक अथॉरिटी से, गवर्नमेंट ऑफिसेस से वो हर इंफॉर्मेशन मांग सकते हैं जो कि पब्लिक डोमेन में होनी चाहिए। अब देखिए, यहाँ पे मैंने एक बात बोली है कि ऐसी इंफॉर्मेशन जो पब्लिक डोमेन में आ सकती है या होनी चाहिए, that means ऐसी इंफॉर्मेशन जो सिक्योर्ड है, जिस पे हमारी कंट्री का फ्यूचर टिका हुआ है, या फिर हमारी कंट्री को सिक्योरिटी थ्रेट हो सकती है ऐसी इंफॉर्मेशन से, वो सब इंफॉर्मेशन RTI के चलते हुए नहीं दी जाती है। That means कुछ स्पेसिफाइड इंफॉर्मेशंस ही हैं जो कि पब्लिक डोमेन में होने से कंट्री को कोई हार्म नहीं होगा, वैसी सारी इंफॉर्मेशन हम RTI Act के चलते हुए मांग सकते हैं गवर्नमेंट से, पब्लिक अथॉरिटीज से।
बट क्योंकि हम यहाँ पे CIC के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं, सो आरटीआई का एक्सप्लेनेशन हम इतना ही लिमिटेड रखेंगे। It says RTI Act was legislated so that seeking information becomes simple, easy, time bound and cheap. That means information लेना गवर्नमेंट से थोड़ा सा सिंपल रहे सिटीजन्स के लिए, उनको ये ना सोचना पड़े कि यार इतना टाइम लग जाता है, कैसे इंफॉर्मेशन लेंगे, बहुत टाइम टेकिंग प्रोसेस है, ये सब नहीं सोचना पड़े। ईजी हो उनके लिए, मतलब एक अथॉरिटी के आप पास गए, उनसे इन्फॉर्मेशन मांगी और आपको इन्फॉर्मेशन मिल गई। टाइम बाउंड हो, मतलब आपने आज इन्फॉर्मेशन मांगी है तो एक टाइम ड्यूरेशन के अंदर आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाए। ये ना हो कि इन्फॉर्मेशन आपने आज मांगी है और आपको आंसर मिल रहा है दस साल बाद। विद that cheap, मतलब ज़्यादा पैसे भी नहीं लगे आपके इन्फॉर्मेशन लेने के लिए। अब जिन्हें नहीं पता कि इन्फॉर्मेशन फ्री में मिलती है या पैसे पे करने पड़ते हैं, तो उनके लिए मैं बता दूं, पब्लिक अथॉरिटीज से आप जो भी इंफॉर्मेशन लेते हैं जो कि ऑलरेडी पब्लिक डोमेन में नहीं है, तो उसके लिए आपको थोड़ा सा पे करना पड़ता है। वो इंफॉर्मेशन टू इंफॉर्मेशन वैरी भी करता है समटाइम्स। सो ये था आरटीआई का इंट्रोडक्शन। अब अगर हम बात करें CIC के बारे में, मतलब आप सोच रहे होंगे ना कि CIC क्यों फॉर्म किया फिर हमने, मतलब ये तो हम पब्लिक अथॉरिटी से ही ले सकते थे इंफॉर्मेशन, CIC की क्या ज़रूरत थी? तो देखिए, समटाइम्स ऐसा होता था कि कोई इंसान आरटीआई के चलते हुए कोई इंफॉर्मेशन लेना चाहता था तो उसे इस प्रकार से रोक दिया जाता था। तो एक्चुअली ऐसा बहुत बार होता था, कोई सिटीजन इंफॉर्मेशन मांगता था, कुछ public authorities different different excuses देके उसे इंफॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं करती थी। अब ऐसे सिनेरियो में लगा कि सिटीजन्स के पास कोई ऐसा वे तो होना चाहिए जहां से वो अपनी कंप्लेंट्स को एड्रेस करवा सकें, जहां पे वो अपने ग्रीवेंसेस को लेके जा सकें, जहां पे वो अपनी सारी की सारी एलिगेशंस जो होती हैं वो पुट कर सकें। तो इसलिए हमने CIC का जन्म कराया। मतलब CIC को एग्जिस्टेंस में इसलिए लाया गया ताकि वो लोग जो कि हताश हो गए हैं, जिनको पब्लिक अथॉरिटीज से इंफॉर्मेशन नहीं मिल रही है, जिनको पब्लिक अथॉरिटीज द्वारा डिफरेंट डिफरेंट एक्सक्यूजेस दे दिए जाते हैं, उनके कंसर्न्स को एड्रेस किया जा सके। लेकिन CIC का सिर्फ इतना सा काम नहीं है, और भी बहुत सारे पावर्स एंड फंक्शंस हैं CIC के, लेकिन वो हम डिस्कस करेंगे हमारी अगली वीडियो में। फिलहाल इस वीडियो में हम समझेंगे कि CIC का कॉम्पोजिशन क्या रहता है। तो देखिए, CIC ऑफिस में एक मेन हेड होता है जिसे हम बोलते हैं चीफ Information Commissioner.
इनके साथ कुछ मेंबर्स होते हैं जो कि 10 से ज़्यादा नहीं हो सकते। So in totality CIC office में बैठेंगे एक चीफ Information Commissioner, ऑब्वियसली सबसे ज़्यादा पावरफुल होते हैं ये, और इनको असिस्ट करने के लिए कुछ मेंबर्स होते हैं जिनका नंबर 10 से ज़्यादा नहीं जा सकता है। अब आप सोच रहे होंगे कि कॉम्पोजिशन तो हमने पढ़ लिया, लेकिन इन लोगों को अपॉइंट कौन करता है, इनकी अपॉइंटमेंट होती कैसे है? इन लोगों को अपॉइंट करने का काम करते हैं हमारे प्रेसिडेंट सर। यस, हमारे देश के जो भी प्रेसिडेंट होते हैं करंट में, वो अपॉइंट करते हैं CIC के मेंबर्स को। लेकिन क्या ये डिसीजन उनका खुद का होता है सोनली? तो उसका आंसर है नो। ये एक्ट करते हैं एक कमेटी की नॉमिनेशन पे, एक कमेटी की रिकमेंडेशन पे, और उस कमेटी के हेड होते हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर सर, उनके साथ होते हैं हमारे लोकसभा के ऑपोजिशन के लीडर, एंड लास्टली एक मिनिस्टर रहते हैं यूनियन के जो कि प्राइम मिनिस्टर द्वारा ही नॉमिनेटेड रहते हैं। सो प्राइम मिनिस्टर सर, एक लोकसभा के ऑपोजिशन के लीडर एंड उनके अलावा एक यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर जिनको प्राइम मिनिस्टर ही नॉमिनेट करेंगे, ये लोग मिलके रिकमेंडेशन देते हैं और प्रेसिडेंट सर फाइनली उन लोगों को अपॉइंट करने का काम करते हैं। तो इस तरह से चलती है अपॉइंटमेंट CIC की। अब देखिए यहाँ पे आपको ना थोड़ा सा कुछ अटपटा लग रहा होगा, और वो होगा ये पॉइंट कि लीडर ऑफ ऑपोजिशन इन लोकसभा को बीच में लेने का क्या सेंस बनता है। जिसको हमने इलेक्ट किया है, जिसको हमने गवर्नमेंट की सीट पे बिठाया है, सिर्फ वही लोग ही डिसाइड करें तो ज़्यादा बेटर होगा। तो देखिए यहाँ पे बात हो रही है सिटीजन्स के राइट्स के बारे में, सिटीजन्स को इंफॉर्मेशन मिलनी चाहिए उस चीज़ के बारे में। अब ऐसे में अगर सारे ही लोग प्राइम मिनिस्टर या फिर गवर्नमेंट के होंगे, मेन गवर्नमेंट, इलेक्टेड गवर्नमेंट के होंगे, तो हो सकता है ऑपोजिशन कभी उस पे एक बायसनेस का इल्ज़ाम लगा दे। तो बस इसी एलिगेशन से बचने के लिए CIC के नाम रेकमेंड करने वाली कमेटी को इस प्रकार से फॉर्म किया गया था। सो ये है हमारा कमेटी का फॉर्मेशन। अब अगर बात करें क्वालिफिकेशंस की कि CIC के जो मेंबर्स हैं उनकी क्या-क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, तो देखिए सबसे पहले तो जो लोग अपॉइंट किए जाते हैं उनके पास एक्सपीरियंस और नॉलेज होना चाहिए लॉ का, मैनेजमेंट का, या फिर जर्नलिज्म का, साइंस का, टेक्नोलॉजी का, एडमिनिस्ट्रेशन का, गवर्नेंस का, मास मीडिया या फिर सोशल सर्विसेज। सो मतलब एक ऐसा इंसान जिसको ओवरऑल सारे फील्ड्स की नॉलेज है, जो एक्सपर्ट है काइंड ऑफ, उस इंसान को हम CIC की पोजीशन पे बिठाएंगे।
अब देखिए, किसी भी रैंडम इंसान को तो हम बिठा नहीं सकते, ऑब्वियसली हमें ऐसा इंसान बिठाना पड़ेगा ना जो कि वाकई में उस पर्टिकुलर पोजीशन के साथ जस्टिस कर सके, तो उसके लिए हमने ये पर्टिकुलर क्वालिफिकेशंस रखी हैं। Then they say they should not be members of legislative assembly of any state or union territory. CIC में जिन लोगों को आप अपॉइंट कर रहे हैं वो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर्स नहीं हो सकते। Then lastly they say they should not be connected with any political party or carrying any business. They should not hold any office of profit or pursuing any other profession. अब देखिए, यहाँ एक लाइन लिखी हुई है कि उन्हें किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से कनेक्टेड नहीं होना चाहिए। तो अगर मैं इसका रीज़न बताऊं आप लोगों को तो वो ये है कि देखिए, अगर वो इंसान किसी पॉलिटिकल पार्टी से एसोसिएटेड होगा और मानिए किसी सिटीजन को उसी पॉलिटिकल पार्टी के बारे में कुछ जानना है, तो ऐसे में तो हो सकता है आप बायस डिसीजन ले लें, हो सकता है वो इंसान आपको आके कंप्लेंट कर रहा हो लेकिन आप उसकी कंप्लेंट ना सुने क्योंकि आपका कनेक्शन किससे है, उस पॉलिटिकल पार्टी से है। So as a result of which हम एक ऐसा इंसान ढूंढते हैं जो कि न्यूट्रल होता है, मतलब जिसका किसी भी पॉलिटिकल पार्टी या फिर गवर्नमेंट से एज सच कोई वास्ता नहीं होता, सिर्फ उसे ही हम CIC की पोजीशन देते हैं। सो, ये थी कुछ क्वालिफिकेशंस ऑफ CIC। अब आगे हम देखते हैं ड्यूरेशन, कि एक CIC का ऑफिसर कितने टाइम के लिए अपॉइंट किया जाता है। देखिए, इसमें रहती हैं दो क्वालिफिकेशन। फर्स्ट इज कि या तो वो पाँच साल के लिए अपॉइंट किया जाता है या फिर वो जब तक 65 इयर्स का नहीं हो जाता है तब तक उसे अपॉइंटेड रखा जाता है। लेकिन ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे और लिखा हुआ है एंड नहीं लिखा हुआ है। दैट मीन्स अगर मान लीजिए एक इंसान है जिसने 62 की एज में ज्वाइन किया है CIC का ऑफिस, तो वो जब तक 65 का नहीं हो जाता है तब तक तो बना रहेगा। लेकिन वहीं पे एक इंसान था जिसने 55 की एज में ज्वाइन किया है, तो हम 65 होने का वेट नहीं करेंगे, हम पाँच साल बाद उसे हटा के दूसरा इंसान अपॉइंट कर देंगे। अब अगर आप पूछें कि इनका क्या रीअपॉइंटमेंट हो सकता है, तो लॉ में लिखा हुआ है कि इनका रीअपॉइंटमेंट नहीं होता है। सो ड्यूरेशन या तो पाँच साल की रहेगी या जब तक वो 65 इयर्स के नहीं हो जाते हैं, एंड रीअपॉइंटमेंट के लिए भी एलिजिबल नहीं है ऐसे लोग। विद दैट इसके रिमेनिंग टॉपिक्स हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करने वाले हैं, so stay tuned for that. And अगर आपको पॉलिटी और हिस्ट्री की अलग अलग इन्फॉर्मेशन चाहिए, अलग अलग videos चाहिए, तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट रेफर कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video.